इस जनसभा में आयड़ा मेरा सगला बुजुर्गा, नौजवान साथी, बहनों, भाइयों, सबने मेरी राम राम। जो हमारी ऐलनाबाद की सीट है, इसको भी सरकार की भागीदारी में बदल नहीं सकते। उस समय नहीं बदली होगी, आज फिर मौका आया, बदल सकते हैं। अभी पांच साल में समय थोड़ा निकला है, ज्यादा बाकी है, दो ही साल निकले हैं। आज पूरे दो साल हुए हैं हमारी सरकार को बने हुए। सत्ताईस अक्टूबर को हमने शपथ ग्रहण किया था, आज छब्बीस तारीख है। और मैं समझता हूं दो साल के पूर्ण होने पर ये एक सभा, उसकी समाप्ति, दो साल की समाप्ति पर हम अपनी बातचीत को आपके सामने रखने का एक अवसर लेंगे। आगे के तीन साल और अपने हैं, जिसमें जिस आधार पर हम दो साल से चला रहे हैं उसी आधार पर पूरे प्रदेश के काम करेंगे, ऐलनाबाद के उससे भी ज्यादा करेंगे, क्योंकि पहले कोई कमी हो सकता रह गई हो। दो हज़ार चौदह के चुनाव में ये ठीक है, हम दोनों पार्टियों ने अलग-अलग चुनाव लड़ा था, लेकिन दोनों ने अपने मैनिफेस्टो जारी किए थे और उसके अंदर एक ट्रांसपेरेंट सरकार, यानी पारदर्शी सरकार, जो कहेंगे वो करेंगे, जो नहीं कर सकेंगे वो नहीं कहेंगे। एक भ्रष्टाचार से दूर होती हुई सरकार, ये हम चलाएंगे, ये हम लाएंगे। पूरे प्रदेश को अपना परिवार मान करके, ढाई करोड़ जनता, पौने तीन करोड़ जनता, ये मेरा परिवार है, इस नाते से हम सारी चीजें आगे बनाएंगे। आपको ध्यान होगा, मैं जब, जब जन आशीर्वाद यात्रा में इस इलाके में आया था, एक नारा उस समय आप लोगों ने बोला भी था, मैंने बुलवाया भी था, हरियाणा एक, याद है? एक बार फिर उसी नारे को फिर जोरदार बोल के याद करेंगे, हरियाणा एक, हरियाणा एक। अर्थात जब हम हरियाणा एक मानते तो सारे हरियाणा में भी एक हैं, भेदभाव करके नहीं चलेंगे। लोकतंत्र में सीट कोई किसी को आए, राज किसी का आए, लेकिन जनता का भाईचारा ये तो बना के रखना है ना। और जनता के भाईचारे के लिए हमारी सबकी चिंता होती है। आज उल्टे बांस बरेली को चल रहे हैं, कैसे चल रहे हैं? कहा जाता है, कुछ लोग कहते हैं हमारा भाईचारा तोड़ा जा रहा है। अरे भाईचारा तोड़ने वाले कह रहे हैं कि तोड़ा जा रहा है।